नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel learn invest and earn में। मैं हूं आपका दोस्त अमित और आज के वीडियो में कवर करेंगे निफ्टी और bank nifty का इंडेक्स एनालिसिस। देखेंगे कुछ स्टॉक्स जहां पर हमें लगता है कि अच्छा खासा मोमेंटम बन सकता है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूले, जिससे कि जब भी वीडियो अपलोड होगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन आ जाएगा। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं निफ्टी से। तो लास्ट वीक जब निफ्टी का हम लोग वीडियो बना रहे थे तो एक पॉइंट ये था, यहाँ हमने हाईलाइट किया था कि ये एक जोन है जहाँ पर निफ्टी रुकते हुए नज़र आ रहा था और देखिए वहीं से एग्जैक्ट निफ्टी नीचे आके जो हमारे दो ट्रेंड लाइन्स हैं, इस ट्रेंड लाइन्स के पास ही आके कंसोलिडेट करने की कोशिश कर रहा है। एक डब्ल्यू काइंड ऑफ पैटर्न यहाँ पर एक्सपेक्टेड है। अगर निफ्टी को ऊपर जाना है तो this is a right level. 17,600 मुझे लगता है कि यहाँ से एक अच्छा खासा बाउंस मिल सकता है। थोड़ा अगर कंसोलिडेशन होता है इस लेवल के आसपास और फिर बाउंस बनता है तो ज़्यादा मैं कहूँगा बेटर माना जाएगा। एक तरीके का ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है। अगर इस चीज़ को मैं एक्सटेंड करूँ तो देखिए धीरे धीरे करके स्क्वीज़ हो रहा है यहाँ, और अब 18,000 के ऊपर निकलने पर ही हम निफ्टी को मानेंगे कि यहाँ पर एक अच्छी खासी तेज़ी हो रही है। हो सकता है एक धमाकेदार आ, मैं कहूँगा लास्ट एक हफ्ता था, उसके बाद थोड़ा सा कंसोलिडेट करे, बहुत अच्छा सा राइज आया था 17,000 से एट एटीन थाउजेंड तक, हज़ार पॉइंट की रैली बस चार पाँच सेशन में आ गई थी, थोड़ा सा कंसोलिडेशन यहाँ पर बनता है। अब अगर आप इंट्राडे ट्रेड कर रहे हैं तो क्या इंपॉर्टेंट रहेगा? तो इंट्राडे ट्रेड करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट कल के लिए जो लेवल्स रहने वाले हैं वो रहेंगे 17,725। अगर आप 17,725 के ऊपर निकलता है निफ्टी तो आप यहाँ पर एक बार बाय का ट्रेड ले सकते हैं। 50 पॉइंट के आसपास का आपको स्टॉप लॉस लगाना है, जो आज की क्लोजिंग है 17,675 की। और यहाँ पर आप बहुत बड़े टारगेट्स एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। मैं आपको अभी ऑप्शन चेन दिखाता हूँ। बराबर हर्डल्स बने हुए हैं ऊपर और नीचे की तरफ, तो मैं मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि छोटे छोटे प्रॉफिट्स बुक करते चलिए। दूसरा बेटर ऑप्शन ये रहेगा कि अगर आप इंडेक्स ट्रेड करने से थोड़ा सा हट सकते हैं तो स्टॉक्स पे फोकस कीजिए। स्टॉक्स बहुत अच्छे चल रहे हैं। Telegram Channel पे हम लोग कंटिन्यूसली डाल रहे हैं स्टॉक्स को। अगर आप Telegram Channel से नहीं जुड़े हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, वहां पर क्लिक करके Telegram Channel से आप जुड़ सकते हैं। तो 17,725 is a level, अगर इसको क्रॉस करता है तो 25 50 50 पॉइंट पर आपको हर्डल्स मिलेंगे, तो आप उस हिसाब से अपने टारगेट्स जो है या फिर मैं कहूँगा प्रॉफिट जो है उसको बुक करते रहिए।
अगर ये नीचे वाला लेवल जो है 17,650, 17,600, अगर ये लेवल ब्रेक होता है जो हमने यहाँ पर ट्रेंड लाइन बनाई है, तो यहाँ पर एक बार निफ्टी आपको फिर वापस से नीचे आते दिख सकता है, जो जो 17,500 से लेके 450 तक पहले इमीडिएटली ड्रैग करेगा निफ्टी को। तो ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर आप लोगों को नज़र बना के चलना है। आज जैसे मैं बता रहा था कि आपको मैं ऑप्शन डेटा दिखाता हूँ यहाँ पर, तो ऑप्शन चेन में अगर जाके देखते हैं तो बहुत ही इंटरेस्टिंग डेटा है। 18,000 के ऊपर सबसे ज़्यादा कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं, फॉलोड बाय 17,900, 17,800। तो ऊपर के तरफ हर मैं कहूँगा कि 50-50 पॉइंट पर भी यहाँ पर एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस बन रहा है। अगर मैं देखूँ तो 17,700 के ऊपर फिलहाल देखिए आप कितना रेजिस्टेंस बना हुआ है, 43 लाख कॉन्ट्रैक्ट्स बैठे हैं। उसके बाद 59 लाख कॉन्ट्रैक्ट्स आपके 800 पे बैठे हैं और हर 50-50 पॉइंट पर आपका बहुत ह्यूज कॉल राइटर वहाँ पर बैठा हुआ है। तो ऊपर जाना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, लेकिन अगर नीचे की तरफ देखूँ तो नीचे की तरफ भी बहुत ज़्यादा खुला नहीं दिख रहा है मुझे। 17,600 और 17,500 ये दो लेवल्स जो है यहाँ पर भी अच्छा खासा एक मुझे पुट राइटर्स का बिल्टअप दिख रहा है। तो मुझे लगता है ये एक्सपायरी एक ट्रंकेटेड वीक है, ये थर्सडे फ्राइडे छुट्टी रहने वाली है मार्केट को। तो अगले दो दिन में मंडे और ट्यूसडे, सॉरी ट्यूसडे और वेडनेसडे, आज मंडे था, ट्यूसडे और वेडनेसडे एक साइडवेज मार्केट एक्सपेक्टेड है सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से लेके 17,800 के बीच में। तो अगर आप एक ऑप्शन राइटर हो तो ये आपके लिए एक अच्छा खासा आ, मैं कहूँगा ट्रेड बन सकता है, अगर आप अपने ट्रेड्स को अच्छे से यहाँ पर बैलेंस करते हो, अगर इनकेस अगर वो आपके अगेंस्ट जाता है तो। तो मैं पर्सनली 17,600 और 17,800 दोनों ही कॉल और पुट को यहाँ पर सेल करके अभी फ़िलहाल बैठा हूँ आज से। देखते हैं आ, किस तरफ ट्रेड जाता है और अपडेट्स मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे डालता रहूँगा। अब आते हैं bank nifty के ऊपर। bank nifty में अगर आप देखोगे तो bank nifty मैं कहूँगा कि कंपेयर टू निफ्टी थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आ रहा है। उसके पीछे रीज़न ये है कि bank nifty जो है यहाँ पर अच्छा खासा एक कंसोलिडेट कर रहा है और ऊपर की तरफ रुका हुआ है, निफ्टी की तरह नीचे नहीं आया है वो। तो जो अपने ब्रेकआउट लेवल के पास था 35,700, 35,800 के आसपास से, वहाँ से काफ़ी ऊपर अपने आप को होल्ड कर रहा है। तो इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये यहाँ पर ब्रेकआउट देने के चांसेस ज़्यादा ईजिली देगा as compare to Nifty. 38,000 is again going to be a strong resistance for bank Nifty. So जब तक 38,000 क्रॉस नहीं करता है bank nifty, यहाँ पर आपको तेज़ी नज़र नहीं आएगी। सेम चीज़ यहाँ पर भी दोनों ही तरफ कॉल और पुट राइटर बहुत अच्छे से बैठे हुए हैं। तो 37,500 के लेवल पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको अच्छा खासा एक पुट राइटर्स का दिखेगा, देखिए यहाँ पर बिल्टअप, और 38,000 के ऊपर आपको कॉल राइटर्स दिखेंगे। तो मुझे लगता है निफ्टी और bank nifty मतलब दोनों ही इंडेक्स जो है ये एक रेंज बाउंड रह सकते हैं इस एक्सपायरी के लिए। आप उस हिसाब से अपना ट्रेड प्लान कर सकते हो अगर आप ऑप्शन राइटर हो। अगर आप ऑप्शन बायर हो थोड़ा सा मुश्किल होने वाला है। आज हमारे दो एसएल हिट हुए थे ऑप्शन बाइंग के लिए, कोई दिक्कत नहीं है, एसएल हिट होना कोई बहुत बड़ा जुर्म नहीं है। लेकिन जो तीसरा ट्रेड हमने लिया उसके बाद हमने देखिए दो एसएल हिट हो गए हैं, थंब रूल क्या है कि कुछ ट्रेड नहीं करना है। हम लोगों ने दिन भर कुछ ट्रेड नहीं किया है। ऑलमोस्ट 230 245 के आसपास हमें एक ट्रेड मिला, उसमें हमने एंटर किया और वो तीसरे ट्रेड ने हमारे दोनों ही ट्रेड के लॉसेस फुल्ली कवर कर दिए। हाँ, मैं आज प्रॉफिट में बहुत ज़्यादा नहीं आया, लेकिन हमारे पूरे लॉसेस कवर हो चुके थे। तो कम ट्रेड कीजिए, ओवर ट्रेडिंग में कभी भी आपको प्रॉफिट नहीं होगा, ये बात आपको ध्यान रखनी है। जितना हो सके ओवर ट्रेडिंग अवॉइड कीजिए, कम ट्रेड कीजिए। अगर आपके स्टॉप लॉस हिट हो रहे हैं, stop trading, sit back, analyse, समझने की कोशिश करो कि क्यों हो रहा है और उसके बाद enter with a fresh mindset. तो ये था निफ्टी और bank nifty. अब देखते हैं कुछ क्रूड ऑयल और गोल्ड किस तरह से परफॉर्म कर रहे हैं। तो डेली चार्ट्स पे अगर हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो क्रूड ऑयल अब धीरे धीरे करके सेटल हो रहा है, जो करीबन दस हज़ार के आसपास चला गया था, सेवन थाउजेंड के आसपास आ चुका है। लेकिन मैं कहूँगा सेवन थाउजेंड का लेवल अगर क्रूड ऑयल ब्रेक करता है तो यहाँ पर एक शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी बन सकती है। तो जितने लोग भी क्रूड ऑयल में ट्रेड करते हैं आप लोग रडार पर रखिए, क्योंकि यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी बनते हुए मुझे नज़र आ रही है। अगर गोल्ड में देखेंगे तो गोल्ड में अच्छा खासा एक बाउंस आया है और फिफ्टी वन थाउजेंड के आसपास जहां से एक ब्रेकडाउन एक्सपेक्टेड था। ये एग्जैक्टली वैसा ही लेवल है जैसे क्रूड ऑयल में सेवन थाउजेंड का है, यहीं से इसने ऑलमोस्ट जंप किया है और बहुत अच्छा आज स्पेशली करीबन एक परसेंट के आसपास की तेज़ी आपको गोल्ड में नज़र आ रही है। तो गोल्ड मैं कहूँगा एक अच्छा खासा डब्ल्यू पैटर्न बन रहा है यहाँ पर। ये देखिए, ये नीचे आया, एक अच्छा खासा डब्ल्यू पैटर्न बना के फिफ्टी टू थाउजेंड के ऊपर निकला है। तो यहाँ पर अगर आप गोल्ड में ट्रेड करते हैं तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है। फिफ्टी टू थाउजेंड के नीचे आप स्टॉप लॉस रखिए और यहाँ पर आप ट्रेड कर सकते हैं फिफ्टी थ्री थाउजेंड और फिफ्टी फोर थाउजेंड तक के। तो गोल्ड एक अच्छा खासा ट्रेड दिख रहा है मुझे चार्ट्स पर। अब थोड़ा सा चार्ट्स सेटल हो गए हैं जो तूफानी तेज़ी थी उसके बाद, तो अब ट्रेड लेने में आपको थोड़ा सा ईजी होगा, थोड़ा कन्वीनियंट होगा, क्योंकि उतनी वॉलेटिलिटी आपको यहाँ पर अब नज़र नहीं आएगी। आ, देखते हैं कुछ स्टॉक्स जो हमने शॉर्टलिस्ट किए हैं कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए। तो सबसे पहला स्टॉक जो हमने शॉर्टलिस्ट किया है ये अदानी पोर्ट्स। सबसे पहले कहना चाहूँगा हमने इसको ऑलमोस्ट कवर किया था पंद्रह से बीस दिन पहले, जब ये एग्जैक्टली इस लेवल के आसपास ब्रेकआउट के लिए खड़ा था, बहुत ही अच्छे से निकला था। ये देखिए डबल टॉप बना के यहाँ पर निकल रहा था और जैसे निकला है उसके बाद इसने बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट दिया है। जिन लोगों ने भी पोजिशनल सात सौ सत्तर, सात सौ अस्सी के आसपास इसको बाय किया है, सेवन सिक्सटी, सेवन सेवेंटी, सेवन एट्टी के रेंज में, मैं कहूँगा इसको होल्ड करके रखिए, बहुत तगड़ा प्रॉफिट देगा। एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर, ये मेरे पास बहुत लोअर लेवल से है, बहुत ही इनिशियल लेवल से मैं अपने आप पोर्टफोलियो में इसको रखा हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि बहुत ही जल्द हमें अदानी पोर्ट्स फोर डिजिट में जाते हुए दिख सकता है। तो होल्ड कीजिए, बहुत बढ़िया यहाँ पर रिटर्न मिल सकता है। अब कल करते हैं कल की बात। तो यहाँ पर देखिए जो पैटर्न बना हुआ है ना, बहुत अच्छे से निकला है। एक एट हंड्रेड एंड सिक्सटी के लेवल को इसने टच किया है, उसके बाद थोड़ा सा रिट्रेसमेंट आया था, बट ऑब्वियस है क्योंकि 760 से 860 मतलब ऑलमोस्ट 100 पॉइंट की मूवमेंट अगर ये दो दिन में तीन दिन में देता है तो रिट्रेसमेंट थोड़ा सा आना ज़रूरी है। अब यहाँ पर 820 से एक रिट्रेसमेंट करके वापस निकल रहा है तो क्लियर कट एक प्राइस एक्शन बन रहा है। मुझे लगता है कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर 860 के ऊपर निकलता है तो यहाँ पर आप बाय कर सकते हो, यहाँ पर आपको एक अच्छा खासा ट्रेड मिल सकता है। अगर आपको थोड़ा और सेफ रहना है तो मैं कहूँगा 865 क्रॉस होने दीजिए, उसके बाद बाय कीजिए। और यहाँ पर टारगेट जो रहेंगे वो इंट्राडे में मैं कहूँगा 875 से लेके 880 तक आते हुए दिख रहे हैं। तो ये है हमारा पहला स्टॉक अदानी पोर्ट्स कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए। जो दूसरा स्टॉक हमने शॉर्टलिस्ट किया है ये है बाटा इंडिया। बाटा इंडिया में बहुत बढ़िया पैटर्न बन रहा है। रिसेंटली अगर आप देखोगे तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक ये वाली कैंडल जो है इसमें बहुत तेज़ी से नीचे आया था, लेकिन उतना ही तेज़ी से इसने अपने आप को रिकवर भी कर लिया है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आज ये है कि 2000 के ऊपर ये अपने आप को सस्टेन करने में काबिल रहा है। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर ट्रेड क्या बनता है कि जैसे ही अगर आप शॉर्ट टर्म प्लेयर या फिर स्विंग प्लेयर हो, इंट्राडे में भी आप यहाँ पर ट्रेडिंग कर सकते हो, ये 2025 के ऊपर निकलता है तो ही आपको कल ये बाय करना है। अगर आप सेफ प्लेयर हो दो सौ दो हज़ार तीस कर दूंगा मैं, टू थाउजेंड थर्टी इसके ऊपर निकलेगा तो आप बाय कर सकते हो। तो इस रेंज में आप यहाँ बाय कर सकते हो। दस से पंद्रह रुपये के आसपास का आपको स्टॉप लॉस लगाना है, which is somewhere around two thousand ten, two thousand five के आसपास आप यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा सकते हो। और यहाँ पर आपको जो प्ले करना है वो टारगेट्स आपके रहेंगे दो हज़ार पैंसठ और इक्कीस सौ। ये मैं इंट्राडे के लिए भी आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन मुझे लगता है कि ये इंट्राडे से अच्छा आपका एक स्विंग ट्रेड बन सकता है। तो दो हज़ार बीस, दो हज़ार तीस के रेंज में आप पच्चीस के रेंज में इसको बाय कर सकते हो। स्टॉप लॉस आपको लगाना है दो हज़ार पाँच के आसपास का और टारगेट्स आपको रखने हैं दो हज़ार पैंसठ और इक्कीस सौ। थोड़ा स्विंग प्ले है ये, थोड़ा सा एक हफ्ता दो हफ्ता का एक अगर आप टाइम होराइजन रखते हो तो नज़रिया रखते हो तो यहाँ पर आपको एक अच्छा खासा ट्रेड मिल सकता है। तीसरा स्टॉक जो हमने शॉर्टलिस्ट किया है ये है गेल। अच्छा खासा पैटर्न है, ब्रेकआउट के लिए ऑलमोस्ट रेडी है, बहुत ही बढ़िया पैटर्न बना हुआ है। यहाँ पर एक देखिए कप एंड हैंडल पैटर्न बना हुआ है, कंसोलिडेशन आया है 160 से लेके 165 के रेंज में। कल अगर 166 के रेंज को क्रॉस करता है, ये देखिए यहाँ पर मैं लिख के रखा है 166 को क्रॉस करता है तो टारगेट्स आपके रहेंगे 168 और 170 के। स्टॉप लॉस एकदम छोटा सा लगाना है 164 का। मुझे लगता है ये one of the best stock हो सकता है ट्रेड करने के लिए। तो नज़र बना के चलना, रडार पे रखना है इस स्टॉक्स को, यहाँ पर आपको अच्छा खासा मोमेंटम दिख सकता है। ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स देना ना भूलें। Thanks for watching the video. Keep learning, keep investing and keep earning.